सब्सक्राइब कीजिए वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां कैसा रहीगा आपका दिन सुर्वात करते हैं आज के सुवेचार सी उम्र ठका नहीं सकती, ठोकरे गिरा नहीं सकती अगर जीदने की जीद हो तो परिस्थीत्यां भी हरा नहीं सकती अगर परिवार में एकता हो तो बड़ी से बड़ी मुसीबत का हल निकल जाता है लेकिन यदि परिवार बटा हुआ होतु, छोटी से छोटी बाद भी मुसीबत बन जाती है, हर एक नई सुभा, एक नई शमतकार की संभावना रखती है आज का पंचांग 30 सितंबर 2020 दिन बुद्ध्वार आश्विन मास के शुक्र पक्षकी स्चेतू दर्शिति थी, रातरी 12 बचकर 26 मिलड तक रहेगी, इसके उपरांथ पुर्णिमा तिति प्रारम हो जाएगी पुर्वा भादर पदा नामक नक्षत्र रातरी 3 बचकर 15 मिलड तक रहेगी, इसके उपरांथ उत्तर भादर पदा नामक नक्षत्र प्रारम हो जाएगी आजकर आहुकाल अर्थाद दिन का सबसे असुपसमें, दो पहर 12 बचकर 16 मिलड से 1 बचकर 45 मिलड तक रहेगा, आजकर कोई अभिजीत महुरत याने सुपसमें नहीं है आचेंद्रम कुमराशी पर रातरी 8 बचकर 36 मिलड तक रहेगी, इसके उपरांथ मीर राशी पर संचार करेगी और आश्योर्य कन्या राशी पर रहेंगी मीर राशे 30 सितंबर 2020 दिन बुद्धुवार एक पेश्वन नुक्षाना आपको चिंतित कर शकता है, ब्रेक लेकर थोड़ा मचल लें, साथी या बच्चों के साथ मनुरंचना आपके मूड को हलका कर देगा जोकिं भरे कामों से बचे और बुजूर्गों से सलाह ली, उन सम्मंदों में कुट नितिक ये बने जो अभी आपके तनाव का कारण है आपके सितारे जीवन को ने जोस और संभावनाओं से भरने वाले हैं, अपने आवेश पर नियंतर रखकर आप सफलता और अईस्थिरता का मचल ले सकती हैं आशा आपके व्याकुलता मुस्किले पैदा कर शक्ती है, इसलिए दिल में कोई भी बात ना रखें आपके एक मिनट की आकरोश का मतलब है कि आपने प्रसंता के साथ सेकेंड खोद दीए, आप घर और व्यविसाय सम्मंधित सभी जीमेदारियों को बड़ी संजीतगी और गंभीता से निभाएंगे कोट के सम्मंधि सरकारी मामलों में भी विचय मिलने की संभावना हैं, इसलिए पूरा ध्यान इन कामों में केंदरित रखें अपने जीवन में बदलाव लाने के लिए पिछले घटनाओं से और जिन लोगों की वज़े से जीवन में समश्याई आई है उन लोगों के साथ अंतर बनाये रखना आपके लिए जरूरी होगा नए शुरुवात के लिए आपके पास उचित औशर प्राप हो रही है फिर भी अपने आसपास के उर्शा में बदलाव ना लाने की वज़े से उन अवशरों का उचित इस्तमाल आप नहीं कर पा रही है शौधानिया अचानक से कोई नकरात्मक बात हो शक्ती है जिसकी वज़े से धनहानी होगी आर्थिक स्थिती डगमका सकती है अपने क्रोधवा उतेशना पर काबू बना कर रखे तद्ह धैर और शेयम से काम ली लव लाइफ की बात करते हैं यह समय हैं अपने मित्रों के साथ गूमने फिरने और मनुरंशन का आपकी सकारात्मक्ता और रशनात्मक्ता के लोग दिवानी है और जल्दे हैं आपको कोई ऐसा मिलने वाला है जो आपकी जीवन का महत्व पूर्ण भाग बनशाएगा रोमैंस के सपने आपको दिव्य लोग में ले चाहेंगी आश बहुर नात्मक्ता का आनल लेंगी क्योंकि आप अपने सांती से नजदी क्या मैसूस करेंगी सांती पूर्ण रोमैंटिक जीवन के लिए आपने अपने प्रेमी से विचारों को साज़ा करें अपने रिस्तों के बारे में अपने उग्रभावनाओं को दबाएं सांत रहें और आगे की योशना बनाएं रिस्ता दिल से होना चाहिए सब्दों से नहीं नराज की सब्दों से होनी चाहिए मन से नहीं करियर की बात करते हैं अपने विफलता का सामना करना और सफलता के खेल का मचा लेना आपको अच्छे से आता है आपके विचार और सबन आपके दिन को एक नए दिसा दे सकते हैं लोटरी जुवा या इस्टोक सचिंता का कारण बनेंगे आपके सितारे आचाप के लिए रोचक संभावनाई लेकर आएं हैं आप अपने सफलताओं का आनन लेंगे और नए तकनीके आपकी परिकल्पना को और भी मजबूत बनाएगी आशतरिक्त आएके भी मौके आपको मिल सकते हैं शेहत की बात करते हैं सिदादश्य शोधार रहिचादा तनाओ ठकावत बड़ी रुकावटे हो सकती है इसलिए आपको अराम के लिए योग और स्वास सम्मंदित वयाम करने होंगे क्योंकि इसे से आप सांत और हल्का मैसूस करेंगी आश का उपाई आश अप मूं के लड़्डू का गड़िज भगवान शी को भोग चड़हें दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में जीवन में हमेश सकरात्मक सुच के साथ आगे बढ़ती रही आपका देश शुग हूँ